आज मुझे बताओ कैसे प्लानिंग की कि सूट वेयर करना है, ऐसे रेडी होके जाना है, मदर ने किया कि आज खुद से हुए सारा?
नहीं, मतलब हम हमेशा कॉल पे कोऑर्डिनेटेड रहते हैं, पूछ के ही मैं पहन के आती हूँ। अ, मतलब ऐसा होता है कि लड़कियाँ जब बड़ी हो जाती हैं तो उनमें आ जाता है कि नहीं अब हम अपना ड्रेस खुद चूज़ करेंगे, हमें हमारा ड्रेस नॉर्मल सी बात है, सभी को पसंद है अपने हिसाब से पहनना, पर मेरा आज तक वो आइडिया नहीं हो पाया कि मैं पहन के क्या जाऊँ। मैं कभी भी निकलती हूँ, मैंने जैसे बताया कि मैं कराटेका हूँ, तो वो मतलब लड़कियों जैसा कभी उतना उधर रुझान आया ही नहीं कि कपड़ों की तरफ उतना इंक्लिनेशन कभी नहीं आया। तो कुछ भी होता है माँ से पूछ के या क्या पहनूँ क्या नहीं, तो वो बता देती हैं ये पहन के जाओ, ये लेके जाओ। तो हाँ, आज भी माँ के डिसीजन के हिसाब से ही पहन के आई हूँ।
और, और वैसे भी जब कोई हॉस्टल में रह रहा होता है ना, उस टाइम या तो सहेलियाँ होती हैं या माँ होती हैं, और ये पहले ही बताते हैं कि मैं कैसी हूँ, मतलब होता है ना टॉम बॉय, वो वैसी हैं। और हम लोगों ने देखो एक दूसरे किसी का दुपट्टा नहीं है, किसी का किसी के साथ मैच हो रहा है, <laughs> एक दूसरे का चेंज करके पहने हैं सबने।
नहीं नहीं, बहुत बढ़िया। ऐसा होता है ना कि जैसे आपने हॉस्टल का जिक्र किया, अ, मैं अभी जब ट्वेल्थ में थी, इलेवन ट्वेल्थ मेरा हॉस्टल में बीता है, तो वो एक एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। मैं मानती हूँ कि ज़िंदगी में हर टाइप का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। आप फैमिली के साथ भी रहो, हॉस्टल में भी बिल्कुल रहो, क्योंकि जब आप इलेवन ट्वेल्थ करते हो हॉस्टल में तो वार्डन एक कंट्रोल में रखती हैं आपको, क्योंकि प्लस थ्री हो जब आप कॉलेज में आ जाओ तो वार्डन का उतना सख्ती बरकरार नहीं रहता आपके ऊपर। तो हॉस्टल में रहना बहुत ज़रूरी है, वहाँ पे आप बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें सीखते हैं, मनी मैनेजमेंट हो या फिर जैसे आपने बोला कि मैच करे नहीं करे, तो दोस्त वहाँ पे और ज़्यादा पैम्पर करते हैं आपको कि ठीक है तेरे पास नहीं है मेरे से ले जा, इंटरचेंज कर लेते, तो सब चीज़ अपना ही लगता है।
भोलेनाथ जी के नाम से सुना दीजिए।
<laughs> आपको जो पसंद है मैं वो सुना दूँगी। अ, जैसे शिव शिव है क्या जिक्र मैंने किया था, वो ज़रूर सुनाऊंगी। गावे महिमा डमरू बाजे तेरे मस्तक पे है, चंदा साजे तेरे क्रोधित होके, चक्षु खोले अगर आडंबर क्या जग का आगे तेरे, तू करता धरता हमारा, तू ताना बाना है रे, है पर्वत आसन तुम्हारा, नभ तो सरहाना है रे, शिव शिव है शिव शिव है इस बेकल मन में, शिव शिव है शिव शिव है गागर अमृत की, शिव शिव है शिव शिव है इस मैकल मन में, ओम नमः शिवाय।
कहते हैं कि शिव जी को अ, मनाना या उनको प्रसन्न करना, खुश करना बहुत कठिन होता है। आपको क्या लगता है, ऐसा है?
अ, मैंने जैसे बताया शुरुआत में कि वो भोलेनाथ हैं, वो सबके मन की इच्छा को परख के उनके पास आते हैं उस टाइम पे। जैसे कि अ, लोग, हमने शास्त्रों में भी पढ़ा है कि चाहे वो भस्मासुर हो या फिर चाहे कुबेर जी हों, कुबेर पहले कुबेर नहीं थे, मतलब वो निर्धन थे और लोगों ने काफ़ी उनको प्रताड़ित किया। उसके बाद उन्होंने महादेव की तपस्या की और तब उन्होंने, तब महादेव ने कहा कि इस पूरे जगत का जो धन है वो तुम्हारे पास रहेगा, लक्ष्मी माता के बाद तुम्हारी जो पूजा करेगा उस, उसको धन धान्य की कमी नहीं होगी। और भस्मासुर ने वैसे ही काफ़ी समय तक महादेव की तपस्या की। वो म-, मतलब मन की इच्छा परखते हैं कि आपके मन में चाह क्या है। माँ पार्वती जैसे, अ, अगर हम देखें कि माँ पार्वती ने भी कड़ी तपस्या की थी कि शिव जी को अपना, अ, पति के, अ, पति म-, अ, बनाएं या फिर अपने पति के रूप में पाएं शिव जी को। तो वो शक्ति हैं, वो शिव के साथ हमेशा से, अ, आदि से अंत तक वही रही हैं। परंतु बस इस बात का बोध कराने के लिए माँ शक्ति को कि वो नॉर्मल इंसान नहीं है और इंसानी चीज़ों से ऊपर उठ के हैं, उसी बात का बोध कराने के लिए उन्होंने इतनी तपस्या करवाई उनसे। और भोलेनाथ को अगर नॉर्मल कोई आदमी सिर्फ भोलेनाथ को चाहता है तो उतनी ज़्यादा देर तक उसको तड़पाते नहीं हैं कि वो जानते हैं भाई तुम्हारे ज़िंदगी में मुश्किल से 70 से 80 साल है, अगर तुम सारी ज़िंदगी, अ, यही करने में बिता दोगे तो जो मेरा सानिध्य है उसमें ज़्यादा समय नहीं बिता पाओगे। तो मन की इच्छा के, अ, अनुसार वो तपस्या लेते हैं या एग्ज़ाम लेते हैं। जैसे हम, अ, नीट, अगर हम मेडिकल दे रहे हैं, अगर हमें उतने लेवल का डॉक्टर बनना है तो हमें एक, एक के बाद एक के बाद एक एग्ज़ाम्स क्लियर करने पड़ते हैं। अगर सिर्फ एम बी बी एस बनना है तो सिर्फ आप नीट दे दो, किसी भी अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगी, आप एम बी बी एस कर लोगे। अगर आपको, अ, ये असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है या प्रोफेसर बनना है तो पीजी या पीएचडी तो करना ही पड़ेगा। तो नॉर्मल सी बात है, अ, महादेव के पास जाना है तो परीक्षाएं तो देनी पड़ेंगी।